गुड मॉर्निंग एवरीवन दोस्तों, आज है 29 जुलाई 2021 और हम लोग करने वाले हैं the Indian express के न्यूज़पेपर की एनालिसिस। चलिए देखते हैं आज हम लोग कौन-कौन से टॉपिक करने वाले हैं। यहाँ पे आज को टॉपिक काफ़ी सारे हैं, इसलिए मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा। कुछ टॉपिक्स मैं काफ़ी ब्रीफ में करने वाला हूं because बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, न्यूज़ में आए थे इसलिए थोड़ा सा आपको ब्रीफली इंट्रोडक्शन दूंगा, लेकिन एडिटोरियल वाले पार्ट में हम थोड़ा सा डिटेल में जाने की कोशिश करेंगे। चलिए देखते हैं। पहला जो पेज नंबर साइड में दिया हुआ है रोज की तरह आप देख सकते हो। आज हम पहले में करने वाले हैं Parliamentary Privilege के बारे में, क्योंकि केरला के एक एमएलए का केस गया हुआ था सुप्रीम कोर्ट में, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने भी उसके बारे में कुछ बोला है, तो जीएस पेपर टू के बारे में इसमें हम लोग चर्चा करेंगे। अगला रहेगा चाइना कोलैबोरेट्स विद Taliban. भैया Taliban और चाइना दोस्त बन गए हैं, क्योंकि पाकिस्तान Taliban का पहले से ही दोस्त है। यहाँ पे इनकी क्या मीटिंग हुई है, क्या बातचीत हुई है, ऐसा चाइना ने स्टेप क्यों लिया है, इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे। अगला टॉपिक रहेगा कि अमेरिका के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं, के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं, उन्होंने अभी इंडिया की विजिट की है, अलग-अलग लोगों से वो मिले हैं, मिलके उन्होंने क्या बात की है, कौन-कौन से एजेंडाज थे, उसके बारे में बात करेंगे फ्रॉम जीएस पेपर टू। अगला रहेगा Juvenile Justice Bill, राज्यसभा में इसको पास कर दिया गया है, बहुत ब्रीफली, मतलब डिस्कशन हुआ ही नहीं है, तो इसके बारे में थोड़ा सा एक प्रोविजन पढ़ेंगे जो ज़्यादा यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। अगला देखने वाले हैं कि राजनाथ सिंह जी ने एससीओ की मीटिंग में क्या बोला है टेररिज्म को लेके, पाकिस्तान को लेके, तो जीएस पेपर टू में इसको हम लोग कवर करेंगे। अगला टॉपिक रहेगा Japanese education system and us, ये यूएस नहीं है, अस है। GS paper two, GS paper three, essay और इंटरव्यू, इतना इंपॉर्टेंट ये आज का एडिटोरियल था कि जो हर पेपर में आपके काम आने वाला है। एक चीज़ और आपको बता दूं कि ये एडिटोरियल एक्सप्रेस का नहीं है, ये एडिटोरियल द हिंदू का है। अब इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट था तो मुझसे रहा नहीं गया, मैंने सोचा आपको मैं करवा ही देता हूँ इसको, क्योंकि पता नहीं एक्सप्रेस में इस तरह का एडिटोरियल आएगा कि नहीं आएगा। अगला रहेगा New Education Policy, ये the Indian Express का एडिटोरियल है, ये भी इंपॉर्टेंट था, इसलिए आज मैंने दो एडिटोरियल इंक्लूड यहाँ पे कर दिए हैं आपके, आपके, आपके बेनिफिट के लिए। और सबसे एंड में जैसा हम लोग रोज करते हैं, तीन आपके लिए मैं कुछ इंग्लिश के वर्ड्स लेके आया हूँ, जिससे आपकी जो है लैंग्वेज इंप्रूव हो सकती है, आपकी वोकेबलरी थोड़ी सी रिच हो सकती है। क्योंकि आज हम लोग दो एडिटोरियल इंक्लूड कर रहे हैं, इसलिए बाकी की जो टॉपिक्स में ज़्यादा डिटेल में जाऊंगा नहीं, अदरवाइज वो टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा, बहुत ज़्यादा एक घंटे की क्लास हो जाएगी जिसका कोई मतलब नहीं है। चलिए अगली बात करते हैं हम लोग। पहली जो हमारा आज का एडिटोरियल रहेगा, आर्टिकल रहेगा, that would be about the MLA of Kerala. देखिए हुआ क्या था पूरा मामला आपको मैं बता देता हूँ। 2015 का केस था ये। 2015 में केरला की असेंबली में, स्टेट असेंबली में एक एलडीएफ वहाँ की पार्टी है, उसके एक एमएलए ने तोड़फोड़ कर दी थी। बजट सेशन चल रहा था और उसने जो है माइक तोड़ दिया, कंप्यूटर तोड़ दिया, कपड़े वपड़े फाड़ दिए, है ना, बहुत बुरी तरह से उन्होंने बिहेव किया था, जिसकी वजह से उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया गया था। अभी ये केस चला गया सुप्रीम कोर्ट में, तो वहां के जो एमएलए हैं उनका ये कहना है कोर्ट में कि सर ये एमएलए का जो है असेंबली का मामला है, इसलिए कोर्ट इसमें कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि एमएलए और एमपीज जो होते हैं ना, इनको स्पेशल प्रिविलेज मिलता है।
कि ये पार्लियामेंट के अंदर जैसा मर्जी बिहेव कर सकते हैं, तो उसे कहा जाता है Parliamentary प्रिविलेज। कुछ खास अधिकार होते हैं इनको। अगर आपने लक्ष्मीकांत पढ़ा है तो लक्ष्मीकांत में सब कुछ अच्छे से मेंशन्ड है, बट स्टिल फिर भी आपको थोड़ा सा ब्रीफली बता देता हूं कि parliamentary privilege are certain rights and immunities enjoyed by the member of parliament individually and collectively so that they can effectively discharge their duties. देखिए, जो स्टेट असेंबलीज होती हैं, जो पार्लियामेंट होती हैं, वो इसलिए बनाई गई हैं ताकि वहां पे अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज के जो लोग आके मिलें, बैठें, बातचीत करें, लड़ाई झगड़ा भी होता है, लेकिन वो फ्री, फ्रीली कर सकते हैं। अगर आप उनके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगाओगे ना तो वो फ्रीली नहीं कर पाएंगे और डेमोक्रेसी मजबूत नहीं हो पाएगी। इसलिए उनको कुछ स्पेशल प्रिविलेज दिए गए हैं कि भैया देखो, ये पार्लियामेंट है, ये आपकी लेजिस्लेटिव असेंबली है, ये आपका घर है, आप इस घर, आपका घर है, आप इसको मैनेज करो, तोड़ो फोड़ो, ये आपका मैटर है। इसलिए उसमें कोर्ट कुछ भी इंटरवीन नहीं करता। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 105 और आर्टिकल 194 में इसके बारे में मेंशन किया गया है, तो ये प्रीलिम्स के लिए आपका यहाँ पे क्वेश्चन बन जाता है। कई बार स्टूडेंट पूछते हैं कि सर प्रीलिम्स में क्वेश्चन कैसे बनते हैं UPSC में, तो उसके लिए मैं आज बता देता हूं। देखिए, अगर ये यहाँ से क्वेश्चन इसी तरह से आता है, which of the following article deals with the parliamentary privilege, simple से आपको पूछेंगे आर्टिकल 105, 194, या फिर आपसे सीधा पूछ सकते हैं कि which of the following statement is true, उसमें आपको एक स्टेटमेंट देंगे that article one, 105 deals with the, deals with the privileges in state legislature. लेकिन आपको पता होना चाहिए कि आर्टिकल फाइव, 105 वो स्टेट लेजिस्लेचर को डील नहीं करता है, वो पार्लियामेंट को डील करता है। आर्टिकल 194 स्टेट लेजिस्लेचर को डील करता है। तो एक स्टेटमेंट आपको ये भी देख सकते हैं कि that article one ninety, 194 deals with the privileges in parliament, तो वो स्टेटमेंट भी रॉन्ग होगा। तो इसी तरह से क्वेश्चन पूछते हैं। तो आर्टिकल 105 पार्लियामेंट और आर्टिकल 194 स्टेट लेजिस्लेचर, इस स्टेटमेंट को वो घुमा फिरा के पूछेगा, उल्टा इसको पूछ लेगा वो। ऐसे वो आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है। या फिर सिंपल सा भी पूछ सकता है कि which of the following, article 145 deals with which of the following, तो इस तरह से स्टेटमेंट देता है। यहां इस तरह से UPSC में आपसे क्वेश्चन पूछता है। ठीक है, अगर आप प्रीवियस वाले क्वेश्चंस को उठा के देखोगे UPSC के, वो तो इसी तरह से क्वेश्चन पूछता है। Parliamentary प्रिविलेज के बारे में कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत ज्यादा मेंशन नहीं है, सिर्फ दो ही आर्टिकल मेंशन है। इसलिए जो, अ, हमारे जो स्टेट, स्टेट लेजिस्लेचर होते हैं, जो पार्लियामेंट होती हैं, उनके अंदर भी एक रूल होता है, उनकी रूल बुक होती है जिसके अंदर लिखा रहता है कि हम यहाँ पे कैसे बिहेव करते हैं। तो रूल नंबर 222 एंड रूल नंबर 187 इसके बारे में डील करता है। लेकिन इतना ज्यादा फैक्ट्स भी आपको नहीं जानने हैं UPSC के लिए। आपको अगर ये आर्टिकल पता है that is more than sufficient, यहां से आपको क्वेश्चन मिल जाएगा। अब दो तरह के प्रिविलेज होते हैं, एक कलेक्टिव प्रिविलेज होता है, एक इंडिविजुअल प्रिविलेज होता है। हम यहाँ पे इंडिविजुअल प्रिविलेज की बात करेंगे क्योंकि आर्टिकल इंडिविजुअल प्रिविलेज से है। देखिए, ऐसा लिखा गया है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कि जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जी या फिर जो एमएलएज हैं वो जैसा भी बिहेव करते हैं हाउस में, उसमें जो कोर्ट होता है, जो जुडिशरी होती है, वो उसमें इंटरफेयर नहीं करते हैं। एक्चुअली में ऐसा लिखा गया है, लेकिन बात यह है कि अगर आप तोड़फोड़ करोगे ना, वो एक्सेप्टेबल नहीं है, ठीक है। कुछ प्रिविलेज की बात जैसे मैं बात करता हूं, जैसे अगर कोर्ट का अगर जैसे मान लो हाउस का सेशन चल रहा है, जैसे अभी मानसून सेशन चल रहा है, तो मानसून सेशन से 40 दिन पहले और मानसून सेशन के 40 दिन के बाद उसको अरेस्ट नहीं किया जा सकता। आपका जो एमएलए होते हैं, एमपी होते हैं, उनको अरेस्ट नहीं किया जा सकता 40 days before and 40 days after the adjournment और the proceeding of the house, आप उसको अरेस्ट नहीं कर सकते हो। लेकिन वो सिर्फ सिविल कोर्ट में है, क्रिमिनल कोर्ट में नहीं है। ऐसा नहीं है कि उसने किसी का मर्डर कर दिया और वहां के आके बैठ गया, उसको अरेस्ट नहीं किया जाएगा, only for the civil case. अब इसी तरह से आपसे UPSC में क्वेश्चन पूछता है, which of the following statement is true. उसमें एक स्टेटमेंट आपको वो देगा कि under parliamentary privileges member of parliament can not be arrested, can not be arrested 40 days before and after in criminal cases. तो वो सिविल केस को क्रिमिनल से चेंज कर देगा। उसने किया कुछ नहीं है, बाकी सारी स्टेटमेंट सही है, सिर्फ एक वर्ड चेंज किया है, सिविल की जगह क्रिमिनल कर दिया। अगर आपने बार-बार अपने नोट्स की रिवीजन नहीं की है तो आप यहाँ पे कंफ्यूज हो जाओगे, आप इसको गलत करके आओगे, क्योंकि आपने 40 डेज पे तो फोकस कर लिया लेकिन सिविल और क्रिमिनल पे फोकस नहीं किया। या ऐसे वो UPSC में क्वेश्चन पूछता है। कई बार स्टूडेंट जो हैं कमेंट करते हैं कि सर कैसे UPSC में क्वेश्चन आते हैं वो भी आप बता दीजिए, तो वही मैं आपको बता रहा हूँ। इसलिए आज की क्लास थोड़ी लंबी हो जाएगी क्योंकि इस तरह की चीजें मैं आज इंक्लूड कर रहा हूँ क्लास में। देखिए अलग अगली बात क्या है, अगली बात यह है कि अगर वो एमएलए आपका एमपी जो होता है, अगर वो किसी केस में विटनेस होते हैं तो during the proceedings of the house उसको कोर्ट अटेंड करने के लिए नहीं कह सकता। कोर्ट ये नहीं कह सकता कि फला एमएलए को बुलाओ, फला एमपी को बुलाओ और वो विटनेस बनेगा कोर्ट में। नहीं नहीं भैया, अगर सेशन चल रहा है तो आप उसको नहीं बुला सकते हो। तो ये कुछ प्रिविलेज हैं, कुछ अधिकार होते हैं आपके एमएलए और एमपीज के, बिकॉज वो पब्लिक के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन ने उनको दिए हैं। अब यही मामला जब सुप्रीम कोर्ट में गया, जो, जो केरला के एमपी ने, एमएलए ने तोड़फोड़ की थी, तो देखो सुप्रीम कोर्ट ने सीधा सीधा बोल दिया है, माना कि आपको प्रिविलेज है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप पब्लिक प्रॉपर्टी को तोड़फोड़ करोगे। अगर आप पब्लिक प्रॉपर्टी को तोड़फोड़ करते हो, आप वहां पे कंप्यूटर तोड़ते हो, माइक तोड़ते हो, तो फिर आपके ऊपर प्रिविलेज नहीं लगेगा। मतलब आपके अधिकार भी कुछ लिमिटेड ही हैं, अनलिमिटेड थोड़ी हैं कि आप वहां पे पार्लियामेंट में जाके आग लगा दोगे, कल को बोलोगे कोर्ट में नहीं आप इंटरफेयर नहीं कर सकते क्योंकि मेरे घर का मामला है, वो सब नहीं चलेगा। तो Parliamentary Privileges का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपके लक्ष्मीकांत में भी दिया हुआ है, ठीक है। मैं आपसे रिकमेंड करूंगा आप लक्ष्मीकांत में जाके इसको जरूर पढ़ें, दो बार पढ़ें, रिवीजन करें अच्छे से, क्योंकि ये कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है।
चलिए अगली बात करते हैं हम लोग चाइना से, taliban से। देखो भैया, अगर हम नाइन्टीज़ की बात करें, नाइनटीन एटीज़ और नाइनटीन नाइन्टीज़ की बात करें, तो रशिया ने अफगानिस्तान को इन्वेड किया था, इसके ऊपर अटैक किया था। अब रशिया यहाँ पे जम के बैठ गया था। अब रशिया अफगानिस्तान से भागे, उसके चक्कर में पाकिस्तान और यूएसए ने अपने आपस में हाथ मिला लिया था और इन्होंने एक फौज तैयार की जिसे कहा गया मुजाहिदीन। अब ये मुजाहिदीनों ने क्या किया, वो अफगानिस्तान में रशिया के अगेंस्ट में वो लड़े और फाइनली उन्होंने रशिया को यहाँ से भगा दिया। अब रशिया तो चला गया यहाँ से, लेकिन उन मुजाहिदीन में से एक और ब्रांच निकली जिसे कहा गया taliban. अब इस taliban को पाकिस्तान का पूरा सपोर्ट था। अब वही taliban यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। लेकिन यहाँ पे मामला, हम तो taliban के बारे में बात नहीं करेंगे, यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं चाइना के बारे में, क्योंकि चाइना और taliban ने भी हाथ मिला लिया है। अब ये चाइना ने हाथ इसलिए नहीं मिलाया कि हम वहां पे वायलेंस करेंगे, क्योंकि ये जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज है ना, आप यहाँ पे देख सकते हो उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ये दुनिया भर के जो स्थान है, यहाँ पे चाइना का बिलियंस ऑफ डॉलर्स लगा हुआ है। और taliban और चाइना कभी भी नहीं चाहेगा कि अफगानिस्तान में जो taliban है उसकी वजह से इन कंट्रीज में डिस्टर्बेंस हो और चाइना की इन्वेस्टमेंट को खतरा हो, क्योंकि बाप बड़ा ना भैया सबसे बड़ा रुपया। तो चाइना ये सिर्फ अपने अपनी इन्वेस्टमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए कर रहा है, इसीलिए उसने taliban के साथ हाथ मिलाया है। पहले पहले तो देखो चाइना ने पाकिस्तान को बोला होगा, अब पाकिस्तान की taliban के साथ बनती है अच्छी खासी, तो फिर पाकिस्तान वालों ने taliban के साथ को बोला होगा कि भैया ऐसा करो ऐसे ऐसे करके, तो उन्होंने मीटिंग फिक्स करवा दी। और बीच में बिचौलिया होता है ना जो, जो रिश्ते करवाता है, तो पाकिस्तान ने यहीं पे वही बिचौलिया जिसने रिश्ता करवाया है ये taliban और चाइना के बीच में। एक तो बात यहाँ पे ये होगी पैसे वाली बात। दूसरी बात यहाँ पे आती है, देखो यहाँ पे चाइना का जो है जिंगजियांग प्रोविंस है, जिंगजियांग, जिसकी जो मेजोरिटी पॉपुलेशन है वो मुस्लिम पॉपुलेशन है, और यहाँ पे कई टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन भी हैं अकॉर्डिंग टू चाइना, और यहाँ पे ये पढ़ते हैं यूगर मुस्लिम्स, ठीक है। अब ये भी एक क्वेश्चन पूछ सकता है एग्जाम में कि यूगर मुस्लिम जो है वो कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं, भैया वो चाइना से बिलोंग करते हैं, ठीक है। इसी तरह से UPSC में क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए अब बात यह है कि यहाँ पे जो जिंगजियांग प्रोविंस है, देखिए ये है आपका जिंगजियांग प्रोविंस और यहाँ पे है अफगानिस्तान, और ये छोटा सा जो एरिया देख रहे हो आप, ये वाखान कॉरिडोर, वाखान कॉरिडोर से taliban के टेररिस्ट जो हैं, taliban हाथ मिला सकता है यहाँ के टेररिस्ट ग्रुप के साथ। यहाँ पे एक टेररिस्ट ग्रुप है जिसका नाम है ETIM। वैसे चाइना इसको टेररिस्ट ग्रुप बोलता है, पूरी दुनिया नहीं बोलती है, ठीक है। चाइना को यह डर लग रहा है, सता रहा है अभी, कहीं ऐसा ना हो कि कल को taliban और ETIM आपस में हाथ मिला लें और वो चाइना के अंदर वायलेंस क्रिएट करें, और taliban के जो टेररिस्ट है वो भाग के चाइना में आ जाएंगे, चाइना वाले भाग के जो अफगानिस्तान में आ जाएंगे। तो चाइना अपनी सिक्योरिटी को लेके भी थोड़ा डरा हुआ है, कहीं ऐसा ना हो कि ये जो रेडिकलाइजेशन है वो और ना ज्यादा फैल जाए जिंगजियांग के अंदर। तो दोनों कंसर्न है चाइना के, पैसे वाला कंसर्न भी है और सिक्योरिटी वाला कंसर्न भी है। इसीलिए इसीलिए चाइना ने अभी जो taliban के कुछ मेंबर के साथ मीटिंग की है। चाइना ने कहा है कि taliban जो है it's a pivotal Military and the political force. Pivotal का मतलब होता है जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, प्रिंसिपल होता है, क्रिटिकल होता है, ठीक है, पॉलिटिकल फोर्स है। बस यही तो थोड़ा सा देखिए ईटीआईएम के बारे में मैंने आपको बता दिया। ईस्ट तुर्किस्तान इस्लामिक मूवमेंट, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जिंगजियांग में, जिसे चाइना टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन बोलता है, ठीक है। तो बस यही था थोड़ा सा इसके बारे में कि इन्होंने आपस में हाथ मिला लिया है। अब ये देखना रहेगा कि हाथ तो मिला लिया, ये, ये फ्रेंडशिप कितनी सक्सेसफुल होती है, वो थोड़ा देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। देखिए अगली जो न्यूज़ पढ़ते हैं, अगली कुछ न्यूज़ ऐसी है कि अभी अमेरिका के जो, जो सेक्रेटरी हैं या उनको फॉरेन मिनिस्टर कह सकते हैं, उसने इंडिया की अभी विजिट की है, इंडिया की विजिट पे हैं, वो कई लोगों से मिले हैं, ठीक है। वो जो ब्लिंकन नाम है उनका, ब्लिंकन जो है वो प्राइम मिनिस्टर मोदी से भी मिले हैं, वो अजीत डोभाल से भी मिले हैं, ठीक है। कई लोगों से उन्होंने मिलकर बातचीत की है और जयशंकर जैसी भी मिले हैं। कौन कौन से टॉपिक पे बात की है वो देख लेते हैं। अफगानिस्तान के मुद्दे पे उन्होंने बात की है, अमेरिका तो अफगानिस्तान से जा रहा है, बाद में वहां पे इंडिया का क्या होगा इसके बारे में थोड़ी बहुत बातचीत की है। कोविड नाइन्टीन को कैसे काउंटर करना है इसके बारे में, इंडो पैसिफिक स्ट्रेटेजी और क्वाड के बारे में बात की है। क्वाड का आपको पता ही है इसके अंदर कौन कौन सी कंट्री है, इसके अंदर यूएसए आ जाता है आपका, जापान आ जाता है, ऑस्ट्रेलिया आ जाता है और इंडिया आ जाता है, है ना। क्वाड के बारे में भी UPSC कई बार क्वेश्चन पूछ सकता है, सिंपल सी स्टेटमेंट देगा आपसे कि which of the following countries are a part of Quad, इतना सिंपल क्वेश्चन पूछ सकता है। या फिर ऐसा पूछ सकता है which of the following statements are true about the Quad, उसमें आपको चार स्टेटमेंट देगा वो अलग अलग तरीके से। वो बोल देगा कि main focus of the Quad is Middle East, which is wrong because main focus of the Quad is Indo Pacific region not the Middle East, है ना। आपसे ऐसे भी पूछ सकता है कि Quad is an organisation to fight terrorism, लेकिन यही सिर्फ का एकमात्र मुद्दा नहीं है। क्वाड का मतलब है कि वो नेविगेशन को करता है, वो क्वाड वाले पोर्शन में हम लोग कर चुके हैं, बट बट हाँ UPSC इस तरह से आपसे क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। बस यही है, इसके बारे में कुछ ज्यादा है नहीं कंक्रीट। कोई देखो कोई अग्रीमेंट तो हुआ नहीं है, कोई अग्रीमेंट होता तो शायद हम उसको थोड़ा डिटेल में पढ़ते। उन्होंने सिर्फ बैठ के बातचीत की है, है ना। और भी इन्होंने कई मुद्दे पे बात करी है, जैसे इंटर रिलीजियस इंटॉलरेंस है इंडिया में, है ना, हिंदू मुस्लिम के बीच में, जिसको लव जिहाद भी कहा जाता है डेरोगेटरी टर्म में, इसके बारे में भी बातचीत बातचीत की है। माइनॉरिटीज के ऊपर जो अटैक होते हैं इसके बारे में बात की है। मीडिया फ्रीडम के बारे में बात की है। पूरी दुनिया ये कह रही है कि इंडिया में मीडिया को फ्रीडम नहीं है, जैसे अभी भी दैनिक भास्कर के ऑफिस के ऊपर सरकार ने जो है IT की रेड डलवाई थी, है ना, उस तरह के मुद्दे हैं। फार्मर प्रोटेस्ट के बारे में भी बात की है और ह्यूमन राइट वायलेशन के बारे में बात की है जो कश्मीर को लेके। तो कई सारे मुद्दे, कुछ मुद्दे ऐसे हैं जो बढ़िया हैं, कुछ मुद्दे ऐसे हैं जो अलग हैं, सबके सबके मुद्दों पे बात की। देखिए यही फायदा होता है ना दोस्तों का, दोस्त लोग जो है किसी भी मुद्दे पे बात कर सकते हैं, चाहे वो अच्छा हो या बुरा हो, है ना। तो इंडिया और अमेरिका आजकल अच्छे फ्रेंड हैं, तो इसलिए उन्होंने बातचीत की है। चलिए अगला टॉपिक एक और है, छोटा सा टॉपिक है बिल्कुल दो लाइन का। राज्यसभा ने Juvenile Justice Bill को पास किया है, लेकिन आपको मैं जस्ट सजेस्ट करूंगा कि आपने इसको गूगल करना है और इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में पढ़ना है। हर चीज़ देखिए यहाँ पे मैं नहीं करा सकता बहुत डिटेल में, थोड़ी आपको सेल्फ स्टडी भी करनी पड़ेगी, क्योंकि मुझे पता है कि हमारे जितने भी स्टूडेंट हैं वो सब सेल्फ स्टडी वाले ही हैं, और हमारे चैनल का पर्पज़ भी यही है कि जो स्टूडेंट बहुत महंगी कोचिंग अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, जो एक्सेस नहीं कर सकते हैं दिल्ली में आना, वो सेल्फ स्टडी पे फोकस करते हैं। और इसीलिए मैं आपको सजेस्ट कर सकता हूं कि आप ये चीज़ पढ़िए, ये चीज़ नहीं मत पढ़िए। इसलिए मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूं कि Juvenile Justice Bill के बारे में आप थोड़ा सा डिटेल में पढ़िए, आप थोड़ा सा गूगल वगैरह करिए उसके बारे में। तो Juvenile Justice Bill अभी ये पार्लियामेंट के अंदर जो है इसको पास किया गया है। इसमें एक जो है नई चीज़ जोड़ी गई है, वो है बच्चों के अडोप्शन के लिए। अगर आपको किसी बच्चे को अडोप्ट करना है तो पहले आपको परमिशन लेनी पड़ती थी किसकी, जो डिस्ट्रिक्ट जज होते थे, ठीक है। कई बार जो है हाई कोर्ट के जज से भी परमिशन लेनी पड़ती थी। तो पहले आपको सिविल कोर्ट से परमिशन लेनी पड़ती थी अगर आपको किसी बच्चे को अडॉप्ट करना है। लेकिन नए बिल के अंदर में सिर्फ डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट से भी परमिशन लेंगे तो चलेगा। इसका मतलब जो बच्चों को अडॉप्शन करने वाली जो प्रोसेस थी, जो प्रोसीजर था, उसको अभी और ज़्यादा ईजी कर दिया गया है, आसान कर दिया गया है, ताकि जो बच्चे हैं उनको उनको घर मिल सके। बस यही था इसके बारे में। हालांकि इसमें कोई डिबेट नहीं हो पाया क्योंकि आजकल पार्लियामेंट में बहुत हंगामा हो रहा है, उस हंगामे की वजह से जो है सरकार डिबेट नहीं करवा पाई और एक्चुअली किसी भी अपोजिशन वाले ने पार्टिसिपेट भी नहीं किया डिबेट में, इसलिए सरकार ने इसको आराम से पास करवा दिया, ठीक है। चलिए अगली आती है एससीओ मीटिंग के बारे में आती है, Shanghai Corporation Organization. इसके बारे में कई बार मैं क्लास में करवा चुका हूं एससीओ के बारे में, कब बना था, कौन कौन से इसके अंदर मेंबर हैं। तो एससीओ की मीटिंग चाइना के अंदर चल रही है, जहां पे तो एससीओ के अंदर जितने भी मेंबर हैं, जैसे उज्बेकिस्तान है, इंडिया है, रशिया है, चाइना है, पाकिस्तान है, तुर्कमेनिस्तान है, ये सारे के सारे कंट्री के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं वो वहां पे आए, उन्होंने डिफेंस के रिगार्डिंग बातचीत की। इंडिया से भी जो है वो हमारे राजनाथ सिंह जी जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर है वो वहां पे गए थे और उन्होंने वहां पे क्या बोला, उन्होंने कहा कि टेररिज्म से लड़ना आज के समय में सबसे ज्यादा जरूरी है। टेररिज्म इस दुनिया की पीस और प्रोस्पेरिटी के लिए खतरा है, इसलिए सभी कंट्री को एक साथ आना चाहिए और टेररिज्म से लड़ना चाहिए, ये उन्होंने वहां पे बोला है। आपको यह मैं यहाँ पे क्या रिकमेंड करूंगा, you need to know about the SCO. तो आप एससीओ के बारे में थोड़ा सा गूगल करें, वो UPSC में भी आपसे ऐसे ही क्वेश्चन पूछेगा, which of the following countries are not a member of SCO, ऐसे वो UPSC में आपसे क्वेश्चन पूछता है इस टॉपिक से, तो आपको पता होना चाहिए कौन कौन से मेंबर हैं और कौन कौन से मेंबर नहीं है, ठीक है। उसमें आपको कोई भी वो चार ऑप्शन देगा, तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान, इंडिया, पाकिस्तान, तो आपको पता होना चाहिए कौन सा मेंबर नहीं है। इस तरह से वो आपसे UPSC में यहाँ से क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। तो जो जो बच्चे कहते थे सर क्वेश्चंस कैसे आते हैं, वो मैं आपको बता रहा हूँ, क्वेश्चन इस तरह से आते हैं। चलिए अगला जो क्वेश्चन आता है वो आता है हमारा इकोनॉमी वाले सेक्शन से कि आरबीआई, आपको पता है कि हमारे कंट्री में बैंकिंग सेक्टर को कौन रेगुलेट करता है, आरबीआई करता है, है ना। और कैपिटल जो मार्केट होती है, शेयर मार्केट होती है, उसको कौन रेगुलेट करता है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता दो कि कैपिटल मार्केट को, यानी कि जो शेयर मार्केट है उसको कौन रेगुलेट करता है। This is this is a question for you from my side, okay. Comment section में आपका वेट करूंगा। तो इन्होंने क्या कहा है आरबीआई ने, आरबीआई ने कहा है कि जो मोबाइल वॉलेट्स होते हैं, जैसे एयरटेल है, आपका एयरटेल में वॉलेट होता है, पेटीएम वगैरह होता है, कार्ड नेटवर्क्स जो होते हैं, White Label ATM होते हैं। अभी इन सबको आरबीआई अपने सेंट्रल सिस्टम से जोड़ेगा। आरबीआई का एक सेंट्रल सिस्टम होता है जिसे कहा जाता है सीपीएस, सेंट्रलाइज्ड प्रोसेसिंग सिस्टम। इसका एक और नाम होता है जिसे कहा जाता है ई कुबेर। तो ये सॉफ्टवेयर होता है जिसे आरबीआई यूज करता है। तो हमारी कंट्री में जितने भी बैंक्स होते हैं उनके ट्रांजैक्शंस होती है, उनके अंदर जो खाते होते हैं, जो लेना देना होता है, वो सारे का सारा इस सॉफ्टवेयर के अंदर होता है जिसका नाम होता है ई कुबेर। ई कुबेर के रिगार्डिंग भी वो आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है UPSC के अंदर। वो आपसे सिंपल सा पूछेगा which of the following statements are true about e Kuber. फिर वो पूछेगा e Kuber is a centralised system of SEBI, आपको वो सेबी दे देगा वहां पे ऑप्शन में, तो आरबीआई की जगह सेबी रिप्लेस कर देगा, तो that statement would be wrong. फिर वो आरबीआई लिख देगा, that statement would be completely correct. कुछ भी पूछ सकता है कि e Kuber is e Kuber is a platform to deal the stock market, तो स्टॉक मार्केट से इसका कोई लेना देना नहीं है। इस तरह से वो आपसे स्टेटमेंट पूछता है। अगर आपको ई कुबेर के बारे में अच्छी खासी इंफॉर्मेशन है, जानकारी है, तो फिर आप इस तरह के क्वेश्चंस को गलत नहीं करते हो एग्जाम में, ठीक है। सो यह इस तरह से वो क्वेश्चन पूछता है। अब यहाँ पे एक जो टर्म यूज हुई है वो टर्म यूज हुई है White Label ATM। अब ये White Label ATM क्या होता है वो आप देख लेते हैं थोड़ा सा। देखिए, जब आप एटीएम में जाते हो तो वहां पे कई तरह के एटीएम आपको मिलते हैं। एक होता है White Label ATM, इस तरह से होता है। इस एटीएम के ऊपर किसी भी बैंक का लोगो नहीं होता है। That is a very unique thing about white label ATM. अपने नोटबुक में इसको लिख लो आप। White Label ATM के अंदर किसी भी बैंक का लोगो नहीं होता है और White Label ATM हर बैंक के ट्रांजैक्शन करवा सकते हैं। अब देखिए, बैंक सारे के सारे ट्रांजैक्शन नहीं करवा सकता, बैंक अपने आप से एटीएम को इंस्टॉल नहीं करता है बहुत बार। तो एटीएम बैंक क्या करता है, थर्ड पार्टी को कॉन्ट्रैक्ट दे देता है। वो थर्ड पार्टी बैंक के बिहाफ पे एटीएम लगा देती है, जिसे कहा जाता है White Label ATM, ठीक है। तो ये थर्ड पार्टी होती हैं जो बीच में, जैसे टाटा है, रिलायंस है, वो थर्ड पार्टी होते हैं, वो White Label ATM, जो है स्टेब्लिश करती हैं। White Label ATM की एक खास बात और है कि इनको अपनी काफी सारी जो ब्रांच होती हैं, जो एटीएम होते हैं, वो छोटी सिटीज में भी खोलने पड़ते हैं। ये इनके ऊपर एक कॉम्प्लिकेशन होता है, ठीक है। तो कुछ चीजें हैं White Label ATM के बारे में। आपके लिए मैं एक और बता देता हूं, आपको मैं कुछ सजेशन देके जाता हूं, जागो करना है। You need to know about the difference between brown label ATM और White Label ATM, ठीक है। ये आप जो है थोड़ा गूगल करें इसके बारे में और इसको अपनी नोटबुक में भी लिख सकते हो, क्योंकि एग्जाम में यहां से वो क्वेश्चन पूछ लेगा। Which of the following statement is true about the ATM system in India. ऐसे वो आपको चार पांच स्टेटमेंट देगा, उसमें एक स्टेटमेंट आपको ये देगा कि white label ATMs do not have any logo of a bank, which is a very correct statement. Brown लो जो एटीएम होते हैं उनके ऊपर लोगो होता है किसी ना किसी बैंक का, ठीक है। तो ये आप जो है इस तरह से क्वेश्चन पढ़ते हो और UPSC में वो इस तरह से क्वेश्चन यहां से पूछता है। चलिए, अगली जो एडिटोरियल आता है वो द हिंदू का एडिटोरियल है, बहुत शानदार है, इतना शानदार है कि मुझसे कंट्रोल हुआ ही नहीं, मुझे लगा आपको करवा ही देता हूं मैं। देखिए, जब हम लोग एजुकेशन की बात करते हैं तो अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो एजुकेशन में, अगर किसी बच्चे को एजुकेशन मिलती है तो उसके दो फायदे होते हैं। पहला फायदा ये होता है कि उस बच्चे की प्राइवेट ग्रोथ होती है। Private growth in the sense कि उसकी इंडिविजुअल ग्रोथ होती है उसकी, जैसे कल को वो बड़ा होगा तो उसको नौकरी मिलेगी, नौकरी मिलेगी तो उसको सैलरी मिलेगी, तो ये तो उसकी पर्सनल ग्रोथ हो गई। उसके अलावा सोशल ग्रोथ भी होती है। जैसे अगर कोई बच्चा स्कूल में जाता है तो स्कूल में अगर उसको सिखाया जाता है कि भैया बच्चों देखो वॉशरूम कैसे जाते हैं, कैसे उसको साफ रखते हैं, कैसे क्लीनिनेस रखते हैं, अपने आप को कैसे साफ रखें, हाथ मुंह प्रॉपर धोएं, हाथ धोएं, है ना, ब्रश करें, नेल पॉलिश, नेल काटें, ये सब चीज़ें आपको स्कूल में सिखाई जाती हैं कि कैसे लाइन लगाते हैं, है ना, बस में चढ़ना हो तो वहाँ पे लाइन लगाते हैं, किसी खिड़की पे अगर आपको जाना है वहाँ पे, अगर इस तरह की चीज़ें बच्चों को सिखाई जाएंगी तो वो पूरी सोसाइटी के लिए डेवलपमेंट होता है और पूरी सोसाइटी जो है वो डिसिप्लिन्ड सोसाइटी बन जाती है। अगर स्कूल में ही इस तरह की चीज़ें सिखाई जाएं तो पूरी जिंदगी भर वो बच्चे इसको फॉलो करते हैं और एज अ सोसाइटी हमारी सोसाइटी इंप्रूव होती है। तो एजुकेशन के बहुत सारे फायदे होते हैं, है ना। तो दो तरह की चीजें अगर हम लोग स्कूल में सिखाते हैं, जैसे एक तो एकेडमिक हो गया, आपको वो मैथ साइंस वो तो सब पढ़ना ही है। एक होता है नॉन एकेडमिक, जैसे हाउस होल्ड चोर्स, घर पे क्या क्या काम होते हैं हमारे, बहुत सारे काम होते हैं घर पे, है ना, बर्तन साफ करने हैं, कपड़े धोने हैं, कपड़ों को प्रेस करना है, झाड़ू पोछा करना है, वो सब हाउस होल्ड कोर्स होते हैं। अगर हाउस होल्ड चोर्स भी बच्चों को सिखाए जाएंगे स्कूल में तो उससे उनकी कैपेबिलिटी इंक्रीज होगी। देखिए पेंडेमिक के समय में क्या हुआ, पेंडेमिक के समय में अब लोग क्या करते थे, पहले बर्तन वाली को अलग से लगा रखा है, खाना बनाने वाले को अलग से लगा रखा है कपड़े धोने के लिए। अब अब पेंडेमिक के समय में ये सब तो अवेलेबल नहीं थे, हमें सब काम खुद करना पड़ा। तो जो दूसरों की हम लोग हेल्प लेते थे वो तो हमसे हमको मिली नहीं, इसलिए अपनी हेल्प हमें खुद करनी पड़ेगी। हो सकता है फ्यूचर में भी इस तरह के पेंडेमिक आए, तो फ्यूचर के लिए हमें अपने आप को तैयार रखना चाहिए, है ना। तो फ्यूचर के लिए अपने आप को ट्रेन करना चाहिए कि ताकि इस तरह की अगर मुसीबत मेरे ऊपर आए तो मैं अपनी हेल्प खुद कर सकूं। जापान के अंदर यही कॉन्सेप्ट है। जापान में ये सारे के सारे जो काम होते हैं ना वो स्कूल्स में ही सिखा दिए जाते हैं बच्चों को, ठीक है, ताकि फ्यूचर के लिए हम लोग, और ये कहाँ सिखाए जाएंगे, स्कूल्स में, एलिमेंट्री स्कूल में। अब देखिए जापान की उन्होंने कुछ खास खास बातें यहाँ पे बता रखी हैं। पहली चीज क्या है जापान के अंदर, जापान के अंदर एकेडमिक और नॉन एकेडमिक मतलब नॉन कॉग्निटिव, दोनों चीजों पे फोकस किया जाता है, मतलब पढ़ाई लिखाई पे भी और जिंदगी को इंप्रूव करने पे भी। कैसे, जापान के अंदर एक सिस्टम बड़ा फेमस है, वर्ल्ड फेमस सिस्टम, इसे बोला जाता है ची टोको टाई।
ची टोको टाई मतलब ची का मतलब होता है नो, मतलब आप जानिए, आप मैथ पढ़िए, साइंस पढ़िए, हिस्ट्री पढ़िए, वो तो पढ़ोगे ही। उसके साथ वर्च्यू बेस्ड एजुकेशन भी वहां पे होती है, जिसमें बच्चों को डिसिप्लिन सिखाया जाता है, बच्चों को आपस में कोऑपरेट करना सिखाया जाता है, टीम बिल्डिंग सिखाई जाती है, वो सब भी वहां पे बच्चों को सिखाया जाता है। और बॉडी, आप कैसे अपने आप को फिट रखें, अपने दिमाग को कैसे फिट रखें, अपनी बॉडी को कैसे फिट रखें, ये सब चीजें जापानीज स्कूल में बच्चों को सिखाई जाती हैं। इंडिया में सबसे ज्यादा फोकस किसके ऊपर, 99 फोकस जो है वो इसके ऊपर किया जाता है इंडिया में। ची रट्टा मारो, एग्जाम पास करो और यहां से निकलो। इंडिया में हम लोग वर्च्यू के ऊपर और बॉडी के ऊपर बहुत कम फोकस करते हैं हमारे स्कूल्स में, ये आपने सबने देखा ही होगा, है ना। तो जापान से हम लोग ये सीख सकते हैं। जापान में भी पहले रोट लर्निंग के ऊपर फोकस किया जाता था, जैसे इंडिया में किया जाता है, किताबों का रट्टा मारो और पास हो जाओ। लेकिन बाद में नाइनटीन सेवेंटीज़ में चाइना, जापान ने अपनी पॉलिसी को चेंज किया और उन्हें वैल्यू के ऊपर फोकस करना स्टार्ट किया। इंडिया को भी ऐसा करना चाहिए। मॉरल एजुकेशन के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस किया जाता है, जैसे ने-, बच्चे नेचर के साथ कैसे रहें, नेचर की कैसे वैल्यू करें, वो सब सिखाया जाता है। बच्चों से स्कूल की सफाई भी करवाई जाती है, टॉयलेट साफ करवाए जाते हैं, क्लासरूम साफ करवाए जाते हैं, एक दूसरे को लंच सर्व करवाया जाता है। तो इस तरह की वैल्यू बच्चा ना बचपन में ही सीख जाता है। अब आप इमेजिन करिए हमारे इंडिया में अगर बच्चे टॉयलेट साफ कर रहे होंगे तो क्या रिएक्शन होगा मीडिया का, क्या रिएक्शन होगा दुनिया का, आप इमेजिन भी नहीं कर सकते हो। लेकिन जापान के अंदर ये सब कुछ करवाया जाता है बच्चों से खुद स्कूल के अंदर, ठीक है। रोड कैसे पास करनी है, कैसे सिग्नल को देखना है, जब रोड पास करते हैं तो कैसे दूसरे का धन्यवाद करना है जिसने आपके लिए गाड़ी रोकी है, ये सारी की सारी चीजें जापान को स्कूल्स में ही सिखाई जाती हैं। इसका एक एग्जाम्पल जो है 2018 के वर्ल्ड कप मैच में देखने को मिला था, जब रशिया के बीच में और जापान के बीच में मैच चल रहा था। जब मैच खत्म हुआ तो जापान के जितने भी दर्शक थे उन्होंने अपनी अपनी सीटें साफ कर दी, साफ करके चले गए डस्टबिन में डाल के। पूरी दुनिया हैरान थी कि हो क्या रहा है ये, लेकिन जापान में ऐसा ही है, उनको ये चीजें बचपन से सिखाई जाती हैं। अच्छा, एक्सपीरियंस के ऊपर फोकस किया जाता है। बच्चे तो बच्चे अपनी जो लोकल लोकेलिटी होती है, जो कम्युनिटी होती है, उसके अंदर प्रॉब्लम फाइंड आउट करते हैं, उसके बाद उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकाला जाता है। जब वहाँ पे बड़े बुजुर्ग होते हैं उनको कंसल्ट किया जाता है कि कैसे इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन करें। तो क्या चीज़ें हम लोग ये इंडिया में अप्लाई नहीं कर सकते क्या? हमारे आसपास इतनी सारी प्रॉब्लम्स होती हैं, तो बच्चों को स्कूल में होमवर्क मिले कि आप अपने जाइए, अपनी कम्युनिटी में क्या प्रॉब्लम है उनको फाइंड आउट कीजिए। जैसे वेस्टेज, वेस्ट वाली प्रॉब्लम है इंडिया में, पोल्यूशन वाली प्रॉब्लम है, हेल्थ वाली इश्यूज हैं। तो अगर इनको होमवर्क मिलेगा बच्चों को तो डेफिनेटली बच्चे वो होमवर्क भी करेंगे, है ना। जैसे स्पेशल एक्टिविटी कराई जा सकती हैं स्कूल्स में, वहाँ पे जापान में करवाई जाती हैं। बच्चे वहाँ पे अलग-अलग कॉम्पिटिशन्स और जो है चीज़ें ऑर्गेनाइज करते हैं, जैसे मान लो सिंगिंग कॉम्पिटिशन या कोई भी कॉम्पिटिशन। इससे बच्चों को पता लगता है कि ऑर्गेनाइजेशन में कैसी कैसी प्रॉब्लम होती है, उनका कैसे सोल्यूशन निकाला जाता है, है ना। कलेक्टिविज्म, ग्रुप के ऊपर ज़्यादा फोकस किया जाता है, इंडिविजुअल के ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं किया जाता, है ना। इससे उनके जो है ग्रुप और कम्युनिटी के लिए है ना प्यार बढ़ता है, उनके बीच में कोऑपरेशन बढ़ता है। तो ये सारे की सारी चीज़ें जो हैं जो जापान के अंदर, अ, वहाँ के स्कूल्स के अंदर की जाती हैं, तो इंडिया के अंदर भी ये सारी की सारी चीज़ें अप्लाई की जानी चाहिए। सिर्फ और सिर्फ र-, जो है किताब रट के उस ज्ञान के ऊपर फोकस नहीं करना चाहिए, है ना। तो ये आपका एक बहुत अच्छा एडिटोरियल था। आप एजुकेशन में कभी आपके पास कोई ऐसे आता है या इंटरव्यू वगैरह में आपसे पूछा जा सकता है, आप उसको आराम से बता सकते हो, ठीक है। अगला जो एडिटोरियल लिया गया है ये the Indian Express का एडिटोरियल है, Education Policy के बारे में है, जो 2020 में पिछले साल इंट्रोड्यूस की गई थी सरकार के द्वारा। काफ़ी लोगों ने इसको क्रिटिसाइज भी किया, जिसकी एनालिसिस हम लोग पहले कर चुके हैं, लेकिन ज़्यादातर चीज़ें इसके अंदर बहुत अच्छी हैं। लेकिन आज हम लोग Education Policy के प्रोविजंस के बारे में बात नहीं करने वाले हैं। हम बात करेंगे कि इसको कैसे सक्सेसफुल बनाया जा सकता है। कोई भी पॉलिसी होती है गवर्नमेंट की, चाहे वो इंडिया में, चाहे अमेरिका में, चाहे किसी भी कंट्री में हो, वो फेल क्यों होती है, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन है। उसके खासकर इंडिया जैसी सोसाइटी में उसके फेल होने का सबसे बड़ा रीजन होता है कॉम्प्लेक्सिटी। इतना ज्यादा कॉम्प्लेक्स है ना हमारे यहाँ पे सिस्टम, सेंटर्स के पास अलग पॉलिसी हैं, स्टेट की अलग पॉलिसी हैं, लोकल अथॉरिटी की अलग पॉलिसी हैं, दुनिया भर के कानून हैं, दुनिया भर की मिनिस्ट्री हैं, कॉम्प्लेक्स सिस्टम है। तो उस जो कॉम्प्लेक्स सिस्टम है ना, उसी के अंदर जो है वो पॉलिसी घू-, घूमती रहती है बेचारी, वो सक्सेसफुल नहीं हो पाती है। तो अगर इस पॉलिसी को सक्सेसफुल बनाना है तो पांच चीजें ध्यान में रखनी पड़ेंगी। अगर आपको नेशनल Education Policy, ऐसा ना हो कि इस पॉलिसी का हाल भी दूसरी पॉलिसी जैसा हो जाए, अगर इसको सक्सेसफुल बनाना है तो पांच चीजें ध्यान में रखनी पड़ेंगी और यही पांच चीजें आप अपने एग्जाम में भी लिखोगे, ठीक है। देखिए पहली बात क्या है, पहली बात यह है कि एक नई ऑर्गेनाइजेशन बनाइए। जो पहले से जो ऑर्गेनाइजेशन है उनको आप ये रोल मत दीजिए, एक नया ऑर्गेनाइजेशन बनाओ, एक न्यू ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर बनाओ जिसका एकमात्र काम होगा New Education Policy को इंप्लीमेंट करने का। इसको आप कोई और काम मत दीजिए, सिर्फ यही काम दो, क्योंकि यही काम दोगे तो ज्यादा फोकस कर पाएंगे। अगला जो स्टेप है वो ले सकते हो accountability of the public official. जैसे जो IAS आईपीएस ऑफिसर होते हैं या जो भी ऑफिसर्स होते हैं एजुकेशन सेक्टर में जो इन्वॉल्व होते हैं, आप उनकी अकाउंटेबिलिटी सेट कीजिए, उनको जिम्मेदारी दीजिए और उनको बोलिए कि अगर आपने इसको प्रॉपरली इंप्लीमेंट नहीं किया तो आपको पनिशमेंट भी मिलेगा। अगर आप उनके ऊपर ये अकाउंटेबिलिटी डाल दोगे तो डेफिनेटली वो अच्छे से काम करेंगे। अकाउंटेबिलिटी बहुत ज्यादा जरूरी है और टाइम टू टाइम मॉनिटरिंग भी करना चाहिए आपको पॉलिसी का, कि पॉलिसी तो आपने बना दी, वो कितनी सक्सेसफुल हो रही है नहीं हो रही है, इसके लिए प्रॉपर मॉनिटरिंग करना भी जरूरी है। हमारी कंट्री में ये काम भी नहीं होता है। दूसरा, फाइनेंशियल रिसोर्सेज। अरे पैसा दोगे तभी तो इंप्लीमेंट करोगे, है ना। तो पैसे का जुगाड़ आप कर सकते हो। पैसे का जुगाड़ आप कैसे कर सकते हो? आप जब आप अब ये पैसा सारा का सारा सिर्फ गवर्नमेंट से तो नहीं आएगा। एडिटोरियल में लिखा गया है कि जो प्राइवेट सेक्टर होता है वहां से भी पैसा अरेंज किया जा सकता है। फिलैंथ्रोपी कर सकते हैं लोग, लोग चैरिटी कर सकते हैं इस काम के लिए। तो क्योंकि गवर्नमेंट के पास इतना पैसा है नहीं टू बी ऑनेस्ट, तो आम जनता से भी गवर्नमेंट पैसा ले सकती है, जबरदस्ती नहीं लेना, लेकिन एक ऐसा आप सिस्टम बनाइए कि आम जनता भी इतने अच्छे काम के लिए, पॉलिसी के लिए दान करे, चैरिटी करे, फिलैंथ्रोपी वर्क करे। आप ये भी कर सकते हो। तो आपको कुछ भी मिला के जो है फाइनेंशियल रिसोर्सेज को अच्छा बनाना पड़ेगा। और ऊपर से आता है ऑटोनॉमी, जैसे जो हमारे आई आई टीज हैं, आई आई एम्स हैं या बड़े इंस्टीट्यूशंस हैं, आप उनको फ्रीडम दीजिए। आप बार बार उनके काम में उंगली मत करो, क्योंकि अगर आप बार बार उनके काम में उंगली करोगे ना तो वो डिस्टर्ब हो जाएंगे और वो परफॉर्मेंस नहीं दे पाएंगे। तो ये पांच ऐसी चीजें हैं, वो अगर किसी भी पॉलिसी में आप इसको इंप्लीमेंट करते हो तो वो पॉलिसी सक्सेसफुल होती है। और यहाँ पे New Education Policy के अंदर भी सरकार को ये पांच चीजों पे फोकस करना चाहिए। तो ये आपको चीजें पता चल गई। अब, अब UPSC में किस तरह से क्वेश्चन पूछ सकता है वो मेंस का question, discuss the salient feature of new education policy. तो इसके पहले तो आपको प्रोविजन डिस्कस करने पड़ेंगे। Also suggest few measures for its successful implementation. दस नंबर का ये आपको क्वेश्चन आ जाएगा, 150 वर्ड्स में आपको ये आंसर लिखना है, ठीक है। यही पांच सब अगर आप यहाँ पे लिख दोगे तो समझ लो आपका आंसर कंप्लीट हो जाता है। ये मजा है एडिटोरियल करने का, आपका जो मेंस का पूरा आंसर ही तैयार हो गया, ठीक है। चलिए अगला चलते हैं इंग्लिश वर्ड्स के ऊपर। आज मैं तीन वर्ड्स आपके लिए लेके आया हूं एडिटोरियल वाले सेक्शन से। पहला जो वर्ड है वो होता है एम्बेडेड। एम्बेड होता है मतलब ये एक वर्ब होती है एम्बेडेड। एम्बेडेड, एम्बेड का मतलब होता है जैसे किसी भी चीज में दूसरी किसी चीज को घुसा देना, उसको जोड़ देना, that is the meaning of embedded, ठीक है। जैसे आपने देखा होगा कि जैसे कोई आप आर्टिकल पढ़ते हो इंटरनेट वगैरह पे, तो उस आर्टिकल के अंदर जो बीच बीच में कहीं ना कहीं वीडियो आ जाती है, तो इसका मतलब होता है that this video is embedded in the article, that is the meaning of embedded, ठीक है। जैसे एडिटोरियल में वर्ड यूज किया गया है public policies are embedded in complex system, कि जो हमारा कॉम्प्लेक्स सिस्टम है ना, पब्लिक पॉलिसी बेचारी इसमें एम्बेडेड होकर रह जाती है, वो सक्सेसफुल नहीं हो पाती है, ठीक है। Embedded, that is the meaning of embedded. जैसे मेरी शर्ट के बटन है, button buttons are embedded in the shirt, वो भी उसके अंदर एम्बेडेड है, उसका पार्ट है वो। तो हमारा जो कॉम्प्लेक्स सिस्टम है, हमारी जो पब्लिक पॉलिसी है, वो इसका पार्ट है कॉम्प्लेक्स सिस्टम का, जिसकी वजह से वो फेल होती हैं। इसीलिए इनको सिंपल बनाने की जरूरत है ताकि ये सक्सेसफुल हो सकें, ठीक है। अगला जो आता है that is cognitive बायस। ये एडिटोरियल में वर्ड यूज किया गया है कॉग्निटिव बायस। कॉग्निटिव का मतलब होता है दिमाग से रिलेटेड चीजें, आपके थिंकिंग से रिलेटेड, आपके रीजनिंग से रिलेटेड। और बायस का मतलब होता है प्रेजुडिस, जैसे पूर्वाग्रह। जैसे एक पूर्वाग्रह आपको बताता हूं, अगर आप साउथ इंडिया, आप, आप हमारे मन में एक बायस होता है, पूर्वाग्रह होता है कि साउथ इंडिया में सभी के सभी लोग जो है वो डोसा खाते हैं। इट इज़ अ पूर्वाग्रह, it's a bias, it's a prejudice. जैसे यहाँ पे पूर्वाग्रह है कि अगर आप अफगानिस्तान में जाओगे तो आपको जाते ही वहां पे गोली लगेगी, इट इज ऑल्सो बायस, है ना। जैसे बायस होता है कि जो जो बहुत लोगों के मन में बायस होता है कि जो लेडीज होती हैं वो ज्यादा बोलती हैं मर्दों से, इट इज ऑल्सो प्रेजुडिस। तो इसको बोला जाता है प्रेजुडिस, ठीक है। ऑलरेडी होता है बहुत सारे लोगों के मन में, बहुत सारे चीजों के लिए होता है, किसी रिलीजन के लिए हो सकता है, किसी जेंडर के लिए हो सकता है, किसी पर्टिकुलर एरिया के लिए हो सकता है। इसे कहा जाता है ज्ञानात्मक पूर्वाग्रह, मतलब cognitive bias. Public policies are subject to cognitive bias, ये इसका मतलब है। मतलब जैसे अगर सरकार आज के समय में अगर बीजेपी कोई पॉलिसी बनाती है तो डेफिनेटली वो पॉलिसी भी जो है बायस होगी। बीजेपी जो आइडियोलॉजी है बीजेपी की, तो वो पॉलिसी भी उसके अकॉर्डिंग बनाएंगे। कल को कांग्रेस आएगी तो अपनी आइडियोलॉजी के अकॉर्डिंग बनाएंगे, तो उसे कहा जाता है कॉग्निटिव बायस। पब्लिक पॉलिसी जैसे नरेगा है या एजुकेशन पॉलिसी है, they are subject to cognitive bias. अगला आता है फिलैंथ्रोपी। फिलैंथ्रोपी का मतलब होता है कि आप जब इंसानियत की हेल्प करते हो, चैरिटी करते हो, परोपकार करते हो, that is the meaning of philanthropy, है ना। बहुत सारे लोग होते हैं जिनके पास बहुत पैसा होता है, वो दान करते हैं, खूब ज्यादा दान करते हैं। जैसे अजीम प्रेम जी हैं, है ना, तीस पैंतीस हजार करोड़ रुपए वो आदमी दान कर चुका है, तो उन्हें कहा जाता है इंडिया का सबसे बड़ा फिलैंथ्रोपिस्ट, दान करने वाला, परोपकार, है ना। We need to promote private philanthropy for funding of the policy, जिसके बारे में मैंने ऊपर बात की थी आपको। अगर सरकार के पास पैसा नहीं है किसी पॉलिसी को इंप्लीमेंट करने के लिए, तो वो प्राइवेट फिलैंथ्रोपी को भी जो है प्रमोट कर सकते हैं। आम जनता भी उसके अंदर, जैसे पीएम केयर फंड है, बहुत सारे लोग पीएम केयर फंड में जो है चैरिटी करते हैं, उसके अंदर पैसा देते हैं, वो रिटर्न थोड़ी लेते हैं। It is also kind of philanthropy, it is a philanthropy. कोई आदमी जो है किसी किसी स्लम के बच्चों को पढ़ा रहा है फ्री में जाके, दैट इज आल्सो फिलैंथ्रोपी। जैसे मान लो मैं आपको पढ़ा रहा हूं, मैं आपसे कोई पैसा तो चार्ज नहीं कर रहा हूं, फ्री ऑफ कॉस्ट है, इट इज आल्सो फिलैंथ्रोपी। तो philanthropy is a very simple, very बहुत अच्छा वर्ड है फिलैंथ्रोपी, इट्स कॉल्ड परोपकार, ठीक है। आई होप आपको ये वर्ड ठीक ठाक लगे होंगे। आई होप आपके अपनी इंग्लिश की एक रजिस्टर भी अपना नोटबुक मेंटेन कर रहे होंगे जहां पे आप इसको लिख रहे होंगे। So this is all for the day, ठीक है। उसके अलावा आप टेलीग्राम पे, व्हाट्सएप पे मैं सुबह शेयर कर चुका हूँ न्यूज़पेपर, आई होप आपने वहाँ से न्यूज़पेपर भी पढ़ रहे होंगे। So this is all for the day. अगर आपको वीडियो ठीक ठाक लगता है तो इसको लाइक किया करो, कमेंट सेक्शन में कमेंट किया करो, ठीक है। और हमारे साथ बने रहो, सीखते रहो। Thank you very much, all the best and जय हिंद।